हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका अपने channel all in one Gyan vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बेल का शरबत बनाने का एकदम अलग तरीका। इसमें ना हम गुड़ का यूज़ करेंगे और ना ही चीनी का। ये शरबत हमारे हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बेल गर्मियों में सेहत के लिए किसी वरदान से कम नहीं होता है। इसमें कई तरीके के पोषक तत्व पाए जाते हैं जो भयंकर गर्मी में भी ठंडक का एहसास कराते हैं। साथ ही यह हमारी इम्यूनिटी को भी बढ़ाने में काफ़ी मददगार होता है। तो चलिए फिर आज हम बेल का शरबत बना लेते हैं। यहाँ पर बेल का शरबत बनाने के लिए हमने 2 बेल ले लिए हैं और इसे अच्छी तरीके से वॉश कर लिए हैं। हमें बेल का शरबत बनाने के लिए पका हुआ बेल का यूज़ करना है, जो अच्छी तरीके से पका हो। इस तरीके से हम इसे तोड़ेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अंदर से ख़राब हो चुका है, तो इसे हमें यूज़ नहीं करना है। ऊपर से एकदम फ्रेश था, लेकिन अंदर से तोड़ने के बाद इस तरीके का निकल करके आए तो उसे आप हटा दें। इसे हमें यूज़ नहीं करना है। हमें एकदम फ्रेश बेल का ही यूज़ करना है, जो एकदम अच्छी तरीके से पका हो। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एकदम फ्रेश है। इस तरीके के बेल का ही हमें यूज़ करना है बेल का शरबत बनाने के लिए। हम यहाँ पर 2 बेल से शरबत बना रहे हैं। आप क्वांटिटी इसे कम या ज़्यादा भी रख सकते हैं। तो तोड़ लेंगे, छोटे छोटे पीस कर लेंगे इसके इस तरीके से। एक बड़ा बर्तन लेंगे, इसके पल्प को हम इस बर्तन में डाल देंगे। अब हम एक धार वाला चम्मच लेंगे और इस तरीके से इसे हम निकाल लेंगे। बहुत ही आसानी से ये निकल जाते हैं इसके पल्प। यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसी तरीके से हमें सारा निकाल करके रेडी कर लेना है और बड़े बर्तन में डाल देना है। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप हमारे सभी वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। अब हम इसमें पानी डालेंगे। आप यहाँ पर नॉर्मल या ठंडा कोई भी पानी ले सकते हैं जो आप पीते हो। बेल की तासीर वैसे भी ठंडी होती है, आप इसमें कोई भी पानी यूज़ करें चलेगा। तो यहाँ पर इस तरीके से अब हम हाथ से मसल मसल कर इसके बीज और इसकी रेशे को अलग करेंगे। इसके पल्प को आसानी से हम निकाल लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे हमने मसल लिया है। अब इसे हम छानेंगे। इसे छानने के लिए हम यहाँ पर एक बड़ा बर्तन लेंगे और आटा चालने वाली छन्नी लेंगे जो हर घर में आसानी से अवेलेबल होता है। और इससे इस तरीके की चीज़ छानने में भी आसानी हो जाती है। घंटों का काम मिनटों में हो जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम हमारा बर्बाद नहीं होता है। इस तरीके से इसमें हम डालेंगे और इसके सारे पल्प को हम छान लेंगे। इसे बीज और छिलके इस तरह से जो है इसके अलग हो जाएंगे। थोड़ा थोड़ा हम डालते जाएंगे और इस तरीके से हम इसे छानते जाएंगे। तो चलिए फिर हम छान लेते हैं इस तरीके से।
तो यहाँ पर इसे हमने छान लिया है, इसका बीज और इसका रेशा अलग हो गया है, इसे हम हटा देंगे। अब इसे मीठा बनाने के लिए हम इसमें यूज कर रहे हैं शहद का। शहद और बेल हमारे हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसमें हम आज ना चीनी का यूज़ कर रहे हैं और ना ही गुड़ का। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे मीठा बनाने के लिए हम यहाँ पर शहद का यूज़ कर रहे हैं। ये घर का शुद्ध शहद है जो निकाला जाता है, एकदम दानेदार शहद हो गया है, 1 साल पुराना है। इसे हम अच्छी तरीके से मिला देंगे। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शहद को आप डालें या फिर आप चेक करके भी इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसे मिक्स कर लिया है। अब बेल का शरबत बनकर के रेडी हो गया है। सिर्फ दो ही चीज़ों से हमने इसे बनाया हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ आप चाहें तो इसमें नींबू, काला नमक या फिर आइस क्यूब का भी यूज़ कर सकते हैं। हमने इसमें ठंडे पानी का यूज़ किया है तो आइस क्यूब वगैरह हम इसमें कुछ भी नहीं डाल रहे हैं। अब शरबत रेडी हो गया है पीने के लिए। फटाफट से शरबत बन जाता है और ये हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो इस तरीके से गर्मियों में आप बेल के शरबत को एंजॉय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी बेल का शरबत बनाने का तरीका पसंद आया हो, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फैमिली फ्रेंड्स में इसे शेयर भी ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you.